एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे कक्षा बारह की exercise exercise number five point one, जिसके कुछ क्वेश्चन अपन कर चुके थे। आज हम सॉल्व करेंगे question number five. Question number five में हमें दे रखा है फलन f x equals to function दे रखा है x, जब x less than equal to one, मतलब x का मान एक से छोटा होगा या बराबर होगा तो फंक्शन का मान लिखेंगे x, और जब x का मान एक से बड़ा होगा तो फंक्शन का मान रखेंगे फाइव। अब ये कह रहा है कि हमें x equals to zero पर, x equals to one पर और x equals to to पर चेक करना है कि फलन संतत है या नहीं। सबसे पहले चेक करेंगे x equals to zero पर, तो एल एच एल निकालेंगे। एल एच एल होगा limit h tends to zero f, किस पे चेक कर रहे हैं, जीरो पे, तो जीरो माइनस एच। अब यहाँ ध्यान से समझो कि जो हमारा x था वो क्या बन चुका है, जीरो माइनस एच, मतलब जीरो से कुछ कम मान है, तो जीरो से कम मान है तो इसका मतलब वो एक से भी कम होगा, और एक से कम के लिए फंक्शन क्या कह रहा है, f x equals to x, तो हमें क्या रखना है, f x equals to x में रखना है, x की जगह जीरो माइनस एच। तो limit h tends to zero हमारे पास आ जाएगा x की जगह zero minus h equals to zero by using limit. Limit का उपयोग करने पर हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो। ऐसे ही निकालेंगे R H L. R H L का मतलब है limit h tends to zero, ये फॉर्मूला है जीरो प्लस एच। अब जीरो प्लस एच का मतलब है कि जीरो में कुछ वैल्यू ऐड हो रही है, और ऐड भी कितना हो रहा है, एच। एच क्या है, एच जीरो के लगभग बराबर है, जीरो नहीं है बल्कि जीरो के लगभग बराबर, इसका मतलब वो थोड़ी सी वैल्यू ऐड हो रही है। तो इसका मान जब जीरो में जोड़ेंगे कोई छोटी से छोटी जीरो के लगभग वैल्यू, तो वो एक से बड़ी थोड़ी ना जाएगी, वो तो एक से छोटी ही रहेगी। इसके लिए जो फंक्शन रहेगा अभी भी वही रहेगा सेम एक्स। तो ये लिमिट यूज करेंगे तो limit h tends to zero zero plus h equals to zero, limit use करने पर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तीसरी बात देखें, तीसरा क्या करते हैं हम, x equals to zero पे फंक्शन की वैल्यू निकालते हैं, तो f x equals to zero, x equals to zero का मतलब क्या है, वन से छोटा ही, और वन से छोटे के लिए फंक्शन दे रखा है एक्स, तो यहाँ रख देंगे जीरो, तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। इसका मतलब एल एच एल और आर एच एल और एफ जीरो तीनों का मान क्या है, इक्वल है। कब, जब x equals to zero है, तो लिख देंगे x equals to zero पर फलन संतत है। It means function is continuous at x equals to zero. ऐसे ही जब अपन x equals to to के लिए चेक करेंगे तो फंक्शन क्या होगा, एल एच एल भी यही रहेगा, क्योंकि टू माइनस एच आएगा एल एच एल में, तो दो से कम, तो दो से कम रहेगा, लेकिन वो एक से तो बड़ी वैल्यू निकलेगी, तो हमें लेना है कॉन्स्टेंट फाइव, इसमें x है ही नहीं तो वैल्यू फाइव ही आएगी। आर एच एल निकालेंगे टू प्लस एच, तो एक से बड़े के लिए फंक्शन फाइव ही है, तो एक से बड़ा है, इसका मतलब जो वैल्यू दो से बड़ी होगी वो एक से अपने आप बड़ी होगी, इसके लिए भी फंक्शन यही लेना है फाइव। और x equals to two automatically दो से बड़ा है, इसलिए x equals to to के लिए क्या हो जाएगा, फंक्शन फाइव। तो तीनों पे L H L R H L और फंक्शन का मान x equals to दो पर पाँच ही आएगा, जिसके लिए फंक्शन x equals to दो दो पे क्या रहेगा, संतत रहेगा। अब हम चेक करेंगे x equals to one पर, अब x equals to one पर जब हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, एल एच एल निकालते हैं, तो फॉर्मूला लगाएंगे। सबसे पहले limit h tends to zero, किस पे निकाल रहे हैं, वन पे निकाल रहे हैं, तो वन माइनस एच रहेगा, तो limit h tends to zero. और वन से छोटे के लिए हमें फंक्शन कह रहा है कि हमें वैल्यू लेनी है x, x का मतलब वन माइनस एच, और लिमिट का यूज़ करेंगे तो कितना आ जाएगा वन। अब निकालेंगे R H L, R H L है limit h tends to zero f one plus h, limit h tends to zero one plus h, इसका मतलब एक से अधिक हो गया मान, तो एक से अधिक किसमें रखेंगे, इसके लिए फंक्शन सेकंड लग रहा है, f x equals to five लेना है, कांस्टेंट, कांस्टेंट में एक्स है ही नहीं तो आंसर कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। इसका मतलब हमें पता चल गया यहीं कि L H L not equals to R H L, ये दोनों बराबर नहीं, इसका मतलब क्या है, फलन x equals to one पर असंतत है, अर्थात संतत नहीं है, function is not continuous at x equals to one. तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर कोई लाइन नहीं समझ में आई हो या कोई अन्य क्वेश्चन पूछना हो कंटिन्यूटी से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।